वो कौन है दरी जामा पहन के आता है रसूल पागी का साफा पहन के आता है शहीद होने का राहे कुदा में सुर्ख का बागी का साला धराना पहन के आता है नाना मदीना हमसे छूट गया नाना मदीना हमसे छूट गया रम से हमारा ये दिल तूट गया नाना मदीना हमसे छूट गया नाना मदीना हमसे छूट गया नाना मदीना हमसे छूट गया जुर्म हाकिमता बढ़ा कुछ इस पगल सब लगे जाने मदीना छोड़िकर फजरते तनहा वो अब गुल्ला दुबैर और अली है दर खुदा के थे वो शेर सब लगे कहने चलो तुम भी हुसैन ऐ अली के नाड़िने जहरा के चैन सुनके आपाओ बड़ा सदुमा हुआ और लगों से ये अधा कलमा हुआ किस तरह जाओ मदीना छोड़कर आज सबसे अपना नाता थोड़कल आ गए फिर वालिदा की अभूर तक और छोड़ा नाता हमुल सभूर तक वो लगे रोमे डिपटकर अभूर से अश्ट आखों से तिरे इस जबूर से फिर हसन भाई की तुर्बत पर गए यानी अपसुर्दा वो हालत पर गए हाल गम सीले में वो सहने लगे भाई से दो रोके वो कहने लगे फिर गए नाना की तुर्बत के अरीब बोले नाना ले चला मुझको नसीब दिल पे ये फुरकत अगम सहने लगे या हुसे या हुसे रोके वो नाना से ये कहने लगे नाना मर्दीना हमसे छूट गया गम से हमारा ये दिल तूट गया गम से हमारा ये दिल तूट गया नाना मर्दीना हमसे छूट गया नाना मर्दीना हमसे छूट गया जाओ प्र गया तूट गया लुब वो तूट गया लुब वो फिर मदीना छोड़े कर प्यारे हुसेंद आ गए काबा वो शाहे मशिर पैंद और यहां काबे से वो जहरा के चैंद काफ ला लेकर चले प्यारे हुसेंद बोल फिर बीमार सुहरा देख कल क्यूं चले बाबा मुझे तुम छोड़े कर जी खकी थी रोती थी वो जार जार कोल शाहा मत हो बेटी दिल फिकार यह सफर है दूर का नूर नजल इसलिए मैं जा रहा हूं छोड़े कर तुम अगी बीमार हो बेटी मेरी तुम को मैं बुलबाओंगा ऐ लाड़नी दीन पर बाता गई है लाड़नी तान सब देते हैं मुझे को लाड़नी दीन एहमत को बचाने के लिए हैं सभी तैयार जाने के लिए खाफला लेकर चले प्यारे हुसैन देखते ही रहे गए सुखरा के लैन खाफले में सब पहतर फर्द थे ये नमाजी और वाजी मल्द थे साथ थे मासून बच्चे भी वहां या हुसैन या हुसैन सयादान आर थे पीरो जवां नाना मदीना हमसे छूट गया घंसे हमारा ये दिल तूट गया नाना मदीना हमसे छूट गया नाना मदीना हमसे छूट गया कर दो कर दो कर दो पूंज उठ्थी हर तरफ से ये सदा ए हुसेन पुने अलीसत मरहबा जान बेपूपा चला ये काफुला आहनी था उन में सब का उसिला अल्लाहु अकबर के नारे थे वहाँ और चले कहते हुए ये नेरवाँ पाफुला लेकर चले शाहे जमाँ सक्त और दुश्वार राहों से वहाँ ये नमाजी गाजी ये इसलाम के ये नमाजे पढ़ते भी हर गाम के थे सभी सैयत सभी आले रसूल थे शरीयत वाले सब इनके उसूल ये चले पूफा तो देखा इक गोबार आ रहा था उसी तरफ से इक सवार नमावर जब आ गया इनके खरीब बादब होकर वो आया बानसीब पूछा जब शाहाने ये मुस्लिम का हाल तो लगा कहने वो उनसे खुश खिसाल हो गए गूफी मुखालिब या इमाम आपके अब कतल का है इंतिजाम हजरते मुस्लिम शहादत पागे या हुसें या हुसें जुल्म जालम गुल्बेदे को अठा गए नाना मदीना हमसे छूट गया घंसे हमारा ये दिल तूट गया नाना मदीना हमसे छूट गया नाना मदीना हमसे छूट गया जाना मदीना हमसे छूट गया हो गए बच्चे भी उन्हे अबो शहीद सारे कुफी हो गए दुश्मन बलीद दौटे जाएं काबा को मेरे हुसेन इलते जा सुन लीजिये जहरा के चैन सुन के फिर शाहा मेरे रोने लगे भाई के गम में वो जांखोने लगे ये मुझाहिद और बड़े जांबाज थे एक दूजे के लिए दम साज थे अजम इनके आहली फौला दिखे मुश्किलों में रहके भी ये शात थे हर परदम उठता सदावत के लिए इनका हर लमहा इबागत के लिए इनकी आँखों में था अबरत का जलाल और नगी का इनके चेहरों पर जमाल इनके लब पे आयके पुर्णान थी इनके दिल में आतिशे की मान थी आ गए वो राहे पर बल जो मगर भुरभुरा लशकर सामने आया नजर जो यनिदी पाज के सरदान थे या हुसें, या हुसें जो गुलाने एहमद मुखुर तावि थे नाना मदीना हमसे छूट गया गम से हमारा ये दिल तूट गया नाना मदीना हमसे छूट गया नाना मदीना हमसे छूट गया जो गया जो कर दो गया जो गया फौज ओ समझा के वो आए परीद बोले आपा से यही वो खुश नसीद आप वापस कावि को जाएं इमाम सब मुखालिब हैं यहां फौजे तमाम सुनके हजरत काफु ना लेकर चले कीन रातों तक सफर करते रहे सुनके हजरत काफु ना लेकर चले तीन रातों तक सफर करते रहे सुबहा होती खुद को पाते थे वही पाउं को लिपटी थी करबल की जमी सुबहा होती खुद को पाते थे वही पाउं को लिपटी थी करबल की जमी सुबह कर मिटी को हजरत ने कहा हाँ यही तो है जमीने करबला उस जगाखे में लगाए आपने कुछ नमंसूदे बनाए आपने उस जगाखे में लगाए आपने कुछ नमंसूदे बनाए आपने हो गई नम आखे गम सहने लगे या हुसे या हुसे सिम्न तैबा रुख किया पहने लगे नाना मदीना हमसे छूट गया नाना मदीना हमसे छूट गया गम से हमारा ये दिल तूट गया गम से हमारा ये दिल तूट गया नाना मदीना हमसे छूट गया अजया